खंचन सावन ब्लोग में आपका स्वागत है आज देखिए हम लोग सर्श्वती पुजा केशु भाउसर पर भंडारा का योजन कर रहे हैं इसके लिए हम लोग की सभी महीला समू की सदस यहां पर काम पर लगे हुए हैं इसके लिए देखिए फुलकोबी, बैगन, प्याज, टमाटर और इधर चावल धुआ रहा है देखिए देखिए आलू बोयल करके रखा हुआ है और इधर चुलहा जला हुआ है हांडी बैठाया हुआ है देखिए आज हम लोग भंडारा का योजन कर रहे हैं देखिए भंडारा के लिए खिचडी बन के तयार है कितना सुन्दर लाजवाब दिख रहा है देखिए देखिए ये किधा चुलहा में बन रहा है अभी ये बन ही रहा है और यहां देखिए चोखा में डालने के लिए मिर्चा आग में पका रहे हैं आग में पकाया हुआ, मिरचा आलो चोखा में बहुत स्वात occurring इखेये, चोखा भी यहां बनकी तयार है इदर नोनी है यही नोनी चोखा बना रही है अधर हमारे गीत आमा भी है दखे-बदनाम इधर दखेया हमारे माने जी हम लोग के देवर है पानी भरने में लगे हुए हैं, हम लोग का सहयोग कर रहे हैं, हम लोग के नमीन बाभू देखे, भंडारा बनाने वाले हैं, कितना सुंदर भंडारा बना के तयार कर दिये हैं, इधर पतल तयार है, हम लोग पतल में खाएंगे, डिस्पोजल का उप्योग नहीं करेंगे, द देखिए कितना सुन्दर थाली दिख रहा है विश्पोजल का देखिए भंडारा खाने के लिए हम लोग इस तरह से पत्ता से पत्तल सी रहे हैं इस तरह से देखिए ये पत्तल इस तरह से बंडारा है इस जगह इसे कोना किया जाता है देखिए इस जगह बास का जो खड़का उसे हम सी रहे हैं, बना रहे हैं, दखिये, सब कोना को इस तरह से मिला के सिल देंगे, दखिये, इस तरह से दखिये, तारा कोना सिल जा रहा है, रखिये, इस तरह से थाली बन गया, पतल का थाली, दखिये, इस तरह से बहुत सारा थाली है, इधर दिखाएए, देखिये, बंडा रखाने के लिए, हमारी दीदी पतल लेके आई है, इतना सारा पतल देखिये, दखिये, इस तरह से सरस्वती पुजा हो गया, बच्चा लोग पोला ये देखिये, कितने सारे बच्चे लोग हो हीं, देखिये, बहुत ही सुन्दर पुजा पाठ हो गया, देखिये, ने, इस तरह से दो खाली है, पतले ने, देखे इस तरह से हम लोग के घर में भी छोटा सर्श्वती मा कागमन हुआ है ये सारी सोहम ने बनाया है और इधर देखे चुलबुल आई हुई है और इधर नंदनी है इधर सारी सोहम उधर अपरनारानी और इधर हनुरूद बाबू है इस तरह से देखे इस तरह से मा सार्डे का बच्चे लोग आर्ति कर रहे हैं कितना ही सुंदर लग रहा है बच्चों का खुसी देखा नहीं जा रहा है देखे इस तरह से भंडारा शुरू हो गया पूजा भी उधार हो गया इधर भंडारा भी शुरूर हो गया इस तरह से लोग अपना-पना पतल में भंडारा लेके खा रहे हैं देखिए माने बाबु इस तरह से खिचणी खा रहे हैं इधर हमारे काका जी भी खा रहे हैं देखिए इस तरह से हमारी महिला लोग भंडारा का लूट उठा रही है इस तरह से इस तरह से हम अपना बलोग अंत करते हैं धन्यावाद आप अपना खयाल रखिए